नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज एक बहुत ही छोटा सा वीडियो लेकर आया हूँ home theater के बारे में। और दोस्तों आप देख सकते हैं यह इंटेक्स कंपनी का home theater है। और अधिकतर दोस्तों इसमें एक फॉल्ट आता है कि दोस्तों चलते चलते अक्सर इसका बेस वगैरह जो है बंद हो जाता है टोटल। दोस्तों स्पीकर तो दोस्तों आपका चालू रहता है, जो अलग से आप स्पीकर यूज करते हैं दोस्तों वह चालू रहता है, लेकिन दोस्तों बेस जो है टोटल बंद हो जाता है। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि बेस ना आने का मेन कारण क्या होता है आपके home theater पर। दोस्तों सबसे पहला कारण होता है कि बेस बजते बजते आपका अचानक से बंद हो जाता है, फिर चालू हो जाता है। तो दोस्तों यह देख सकते हैं स्पीकर लगा होता है बेस के लिए। दोस्तों यह स्पीकर आपका ख़राब हो जाता है तब ऐसा होता है। और अधिकतर दोस्तों यह फॉल्ट देखने को मिलता है कि बेस आपका चलते चलते बंद हो जाएगा, फिर दोस्तों अचानक से चालू हो जाएगा। तो दोस्तों यह फॉल्ट आपका स्पीकर से होता है। और एक दोस्तों दूसरा कारण जो होता है जिसमें कि दोस्तों बेस आना टोटल बंद हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह जो स्पीकर है बेस वाला, और दोस्तों इसका जो आउटपुट आईसी है टी डी ए बीस तीस अक्सर दोस्तों यूज होता है आईसी में। तो दोस्तों यह आईसी ख़राब हो जाता है तभी दोस्तों आपका बेस जो है आना टोटल बंद हो जाता है। और कभी-कभी दोस्तों आईसी ख़राब होने पर आपको हमिंग की आवाज़ भी सुनाई देती है। और साथ साथ दोस्तों तीसरा कारण बात करूंगा बेस ना आने का। तो दोस्तों आपका ये जो बेस वाला टोन कंट्रोल होता है तो दोस्तों यह आपका ख़राब हो जाता है, तब भी दोस्तों आपका बेस आना टोटल बंद हो जाता है। और दोस्तों इस टोन कंट्रोल को आपको चेंज करने के लिए दोस्तों आपको home theater को आपको सामने की तरफ से दोस्तों ओपन करना होता है। किसी भी पेचकस वगैरह की सहायता से दोस्तों बड़े ही आसानी से आपको इसे जो है निकालना होता है और बाहर दोस्तों आपको हल्के से खींचना होता है। और देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से यह फंसा होता है और दोस्तों यह जो है आपका बाहर निकल जाता है। और इस पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो टोन कंट्रोल दोस्तों बेस वाला और बैलूम वाला दोस्तों लगा हुआ है। और दोस्तों बैलूम भी यदि ख़राब हो जाता है तो दोस्तों आप जो है तो चेंज कर सकते हैं। दोस्तों home theater पर बेस न आने का मुख्य कारण यही होता है जिसे दोस्तों आप अपने घर पर भी ठीक कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार।